नमस्कार, मैं अमित कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं मां NETULA NET JRF channel पर। साथियों, आज मैं बात करूंगा UGC NET 2023 exam को फर्स्ट अटेम्प्ट में कैसे क्रैक करें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बताना चाहूँगा। मैं दिल्ली विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट हूँ। साथ ही साथ मैं दो बार नेट जेआरएफ एग्जाम क्रैक कर चुका हूँ। मेरे प्यारे साथियों, अगर आप भी मेरी तरह फर्स्ट अटेम्प्ट में इस एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे Teligram channel का लिंक मिलेगा, आप उसको जरूर ज्वाइन कर लें। साथियों, वहाँ पर आपको पीएचडी एडमिशन से संबंधित जानकारी, साथ ही साथ असिस्टेंट प्रोफेसर रिक्रूटमेंट की जानकारी, इसके अलावा मेरे खुद के बनाए गए पेपर वन के नोट्स भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। साथ ही साथ पेपर टू से संबंधित महत्वपूर्ण कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। तो साथियों, हम आते हैं आज के टॉपिक पे कि जो 2023 में यूजीसी नेट का एग्जाम होने वाला है उसको फर्स्ट अटेम्प्ट में कैसे क्रैक करें। गाइज, मैं प्रैक्टिकल बात करूंगा, ये नहीं कि आपको ढेर सारे किताबें बता दूंगा। मेरा हमेशा से यह मानना रहा है कि आप 10 बुक को पढ़ने से ज़्यादा बढ़िया है कि एक ही बुक को आप 10 बार पढ़ें। जितना ज़्यादा आपका रिवीजन होगा उतना ज़्यादा सक्सेस होने की चांसेज आपके रहेंगे। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले आपको उसका सिलेबस जानना चाहिए साथियों। और इसे जैसे ही अगर जैसे आप कहीं बाहर जाना चाहते हैं तो अगर उसका मैप किसी जगह पे आप पहुंचना चाहते हैं तो आपके माइंड में अगर उसका मैप है तो आप आसानी से पहुंच जाते हैं, बहुत कम समय में पहुंच जाते हैं। अगर हम आसान शब्दों में कहें तो अगर आपको कहीं जाने का रास्ता मालूम है तो हमें इधर उधर ज़्यादा भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो सिलेबस किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करने के लिए एक तरह से मैप होता है साथियों। जी, सिलेबस का अगर आपके पास नॉलेज है, आपको पाठ्यक्रम का ज्ञान है, तो आप भटकेंगे नहीं, आप बहुत ही जल्दी से उस एग्जाम को क्रैक कर लेंगे। बार बार आपको एग्जाम नहीं देना पड़ेगा, फर्स्ट अटेम्प्ट में और कम मेहनत में आपका क्रैक हो जाएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हार्ड वर्क तो जरूरी है ही सफल होने में, उसके साथ साथ स्मार्ट वर्क का होना बहुत ही जरूरी है। नहीं तो आप देख सकते हैं कि एक मजदूरी करने वाला इंसान भी मेहनत ही करता है और एक ऑफिसर भी होता है वो भी मेहनत ही करता है, लेकिन एक अपने माइंड से मेहनत कर रहा है, स्मार्ट वर्क कर रहा है, और एक अपने बॉडी से हार्ड वर्क कर रहा है अपने हाथों से। तो यही दोनों में अंतर पैदा कर देता है। ठीक उसी तरीके से किसी एग्जाम में जिसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो, जैसा कि आप जानते हैं कि यूजीसी नेट एग्जाम में 11 लाख से भी ज़्यादा कैंडिडेट फॉर्म फिलअप करते हैं, जिसमें सफल मुश्किल से चालीस पचास हज़ार होते हैं और जेआरएफ तो एक परसेंट दो परसेंट लोग ही ले पाते हैं साथियों, बहुत कम जेआरएफ। और जैसा कि आपको पता है कि अभी लगातार एग्जाम भी नहीं हो रहा है तो उससे भी मौके कम मिल रहे हैं। ऐसे सिक्स मंथ पर एग्जाम हो जाता था तो कुछ सक्सेस रेट ज़्यादा होता था साथियों। तो ऐसे में आप कैसे किस तरीके से फर्स्ट अटेम्प्ट में अपना एग्जाम क्लियर कर सकते हैं, उसी पे आज हम बात कर रहे हैं। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताया कि सिलेबस ज़रूर आपको देख लेना चाहिए। सिलेबस एक तरह से आपका बाइबिल है, गीता है, कुरान है।
आप उसको याद कर लें कि कितना टॉपिक आपको पढ़ना है, कौन-कौन सा टॉपिक एकदम तुरंत आपके माइंड में क्लिक कर जाए। जैसे पेपर वन में आपका टोटल टेन यूनिट है, उसी तरह पेपर टू में चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, आपके माइंड में पूरा एक बार में क्लिक हो जाना चाहिए कि कौन-कौन सा टॉपिक है। तो अब हम बात करते हैं सिलेबस की होगी। सिलेबस के बाद सबसे महत्वपूर्ण आता है बुक चूज करने की कि किस बुक से हम पढ़ाई करें। साथियों, तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस एग्जाम को देने के लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए या कम से कम आप फर्स्ट ईयर में हैं तभी इस एग्जाम को आप दे सकते हैं। तो इसमें ज़्यादातर कैंडिडेट ध्यान लगाते हैं पेपर टू पे, जबकि पेपर टू का तैयारी लगभग लगभग स्टूडेंट का प्रिपरेशन पहले से ही रहता है अगर आप अच्छे से अपना पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं। और अगर आप अच्छे से नहीं करिएगा तो आप इस एग्जाम को लेकर एलिजिबल ही नहीं हो पाएंगे, क्योंकि आपको 55% मिनिमम मार्क्स तो चाहिए ही चाहिए इस एग्जाम को देने के लिए। तो अगर कोई अच्छे से प्रिपरेशन करके 55 और 60% ले आता है तो उसको पेपर टू में कहीं पढ़ने की एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं है, बस उसी को रिवाइज करना होता है। आप अपने पीजी के नोट्स को रिवाइज करें, या अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो आप इग्नू के कंटेंट बहुत ही अच्छे होते हैं जो मास्टर्स लेवल के हैं, क्योंकि इसके कंटेंट को बनाने के लिए जितने भी प्रोफेसर होते हैं वो सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के होते हैं। डी यू, जे एन यू, ये जो नामचीन प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी है उससे और बहुत ही ज़्यादा अनुभवी प्रोफेसर उसके कंटेंट को लिखते हैं। तो इग्नू का बुक आप प्रीफर कर सकते हैं अपने सब्जेक्ट के लिए, यानी पेपर टू के लिए, और उसी से आप अपना एक शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं और उसी को बार-बार आप रिवाइज करिए। और दूसरी बात करूंगा मैं पेपर वन की। पेपर टू का तो हो गया, आपको अपना पीजी का ही बस जो आपने पढ़ा है उसको रिवाइज कर लेना है, या अगर आपके पास पहले से नोट्स आपने नहीं बनाया पोस्ट ग्रेजुएशन के दौरान तो आप इग्नू के बुक को आप पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छा कंटेंट है। और जिस सब जो भी सब्जेक्ट है आपका, सिर्फ नेट का एग्जाम नहीं, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी एग्जाम हो, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर का हो, केवीएस का हो, पीजीटी, टीजीटी, टीचर का हो, तो आप किसी भी एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे। यहाँ तक कि यूपीएससी, बीपीएससी, जेपीएससी, इस तरीके से राज्य लोक सेवा आयोग या लोक सेवा आयोग का एग्जाम आप देते हैं, उसमें भी अगर आप इसको वैकल्पिक विषय के रूप में चूज करते हैं और इग्नू को कंटेंट को आप अच्छे से गो थ्रू कर जाते हैं तो वहाँ भी आपको ये काम आएगा साथियों। और पेपर वन में आपको मैं सिर्फ एक बुक रिकमेंड करूंगा। ये मैं अपने बहुत सारे जो दिल्ली विश्वविद्यालय के साथी हैं जो कि फर्स्ट अटेम्प्ट में इस एग्जाम को क्लियर कर चुके हैं, मैं, मैंने भी इसी बुक को पढ़कर फर्स्ट अटेम्प्ट में अपना एग्जाम क्लियर किया था और बहुत सारे मेरे स्टूडेंट हैं, मेरे दोस्त हैं जो कि इसी बुक को रिकमेंड करते हैं। तो आप सिर्फ केबीएस मदान की बुक को आप अच्छे से पढ़ लीजिए और इस बुक का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके चाहें तो परचेज कर सकते हैं साथियों। और केबीएस मदान के बुक पढ़ने के बाद आपको कुछ भी बाकी नहीं रहेगा पेपर वन में, सिर्फ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेना है। और पेपर वन ही नहीं, पेपर टू का भी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अच्छे से प्रैक्टिस कर लें, जिससे कि आपको अंदाजा मिल जाएगा कि आपका प्रिपरेशन कितना है और किस-किस एरिया से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो इन सभी चीज़ों को अगर आप कर लेते हैं तो आपका एग्जाम क्रैक होने से कोई नहीं रोक सकता है। मैं गारंटी देता हूं आपको कि आप एग्जाम के बाद कमेंट में आकर जरूर थैंक यू लिखिएगा, शुक्रिया लिखिएगा कि सर इन सभी चीज़ों को हमने फॉलो किया और मेरा एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर हो गया।
साथियों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आपका कोई सुझाव हो, कोई सलाह हो, कोई सवाल हो आपका, तो कमेंट में लिखकर जरूर पूछें, ना हिचकिचाएं। अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं, पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हैं, कहाँ पे एडमिशन लें, सिनॉप्सिस बनाने में आपको समस्या आ रही है, टॉपिक आप फाइंड नहीं कर पा रहे हैं कि किस टॉपिक पर सिनॉप्सिस बनाऊं, तो ये सारी चीज़ों से संबंधित आपको यहाँ से हेल्प मिलेगा। असिस्टेंट प्रोफेसर रिक्रूटमेंट की जानकारी चाहते हैं या प्रिपरेशन करना चाहते हैं, जैसे कि अभी उत्तर प्रदेश हायर एजुकेशन का प्रोफेसर का एग्जाम बहुत जल्द होगा, है ना, तो इससे संबंधित कुछ जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर कर जरूर पूछ सकते हैं। इन सभी एग्जाम का यहाँ पर प्रिपरेशन भी कराया जाता है। तो वीडियो देखने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।